चीजें हैं यहाँ पर और इस मॉल से कितना फायदा मिलेगा आर्टिजन को?
बिहार के जितने भी परंपरागत हस्तशिल्प हैं इस खादी मॉल में उपलब्ध हैं और सस्ते कीमत पर हैं। चूँकि राज्य सरकार का उद्देश्य है कि जो बिहार के हस्तशिल्प हैं उनका प्रचार प्रसार पटना समेत देश विदेश में हो, इसलिए हम लोग कोशिश की है कि सीधे हस्तशिल्पियों से सामान लेकर हम उन्हीं की कीमत पर यहाँ बेचे हैं। इसमें राज्य सरकार का कोई फ़ायदा का उद्देश्य नहीं है, इसलिए बहुत सस्ती कीमत पर यहाँ सामान मिलेगी।
यानी आपका कहना है कि अपने राज्य के कला को समझना है, संस्कृति को समझना है, उसकी विरासत को समझना है तो यहाँ आकर समझ सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, बिहार की कला संस्कृति और परंपरा को समझने के लिए खादी मॉल में आना जरूरी है। यहाँ आकर सभी परंपरागत चीज़ें यहाँ देखी जा सकती हैं, उसका आनंद लिया जा सकता है।
खास क्या चीजें हैं जिसको देखना जरूरी है?
बहुत सी ऐसी कलाएं जो एक समय आज से एक दशक पहले मृत प्राय हो गई थी, फिर से जिंदा हुई हैं, उन्हें आप यहाँ देख सकते हैं। मधुबनी पेंटिंग तो विश्वव्यापी उसका प्रचार प्रसार हो गया, लेकिन अन्य कलाएं जो हैं जैसे पटना सिटी की टिकुली कला जो एक समय समाप्त होने की स्थिति में थी, पुनः पनप गई है। मंजूषा कला भागलपुर की, इसी तरह से काष्ठ खिलौना जो पटना सिटी में पहले बड़े पैमाने पर होता था, फिर से होने लगा है। टिकुली कला या इस तरह से पत्थरकट्टी गया की स्टोन क्राफ्ट जो महारानी अहिल्याबाई के समय में जिसकी शुरुआत हुई थी, आज कितनी ऊंचाई पर है, सबको हम लोग यहाँ प्रदर्शित किए हैं।
तो आपको लगता है कि एक बड़ा बाजार मिल गया है आर्टिजन को?
बिल्कुल, बहुत बड़ा बाजार मिला है और हम लोग खुश हैं कि इसके माध्यम से बिहार के हस्तशिल्पियों का आर्थिक उत्थान होगा।
तो ये ये क्या है जो गणेश की प्रतिमा है, किसने बनाया है, कैसे बनाई गई है इसको, ये सब क्या है?
देखिए, ये पेपर मेसी के गणेश जी हैं। पेपर मेसी जो कागज की लुगदी को गला के जो बनाया जाता है पेपर मेसी, उससे गणेश जी बनाए गए हैं। पेपर मेसी के ये गणेश जी हैं। ये डॉल पटना पटना में ही खिलौना जो जूट का खिलौना बनता है वो सब है।
ये, ये कितने का गणेश जी कितने के हैं?
गणेश
गणेश जी की कीमत क्या है?
गणेश जी की कीमत हजार अस्सी है। एक अस्सी जी।
मतलब एक हजार अस्सी, एक हजार अस्सी में ऐसी प्रतिमा आपको गणेश की तो कहीं नहीं मिलेगी और कागज से बनाई गई है, तो हर घर में होना चाहिए।
प्रोडक्ट्स अठारह रुपए से भी है और कोई बत्तीस रुपए का एक हमारे पास कछुआ है जो आपको देख के बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। आपको मैं दिखाती हूँ।
कहाँ है कछुआ दिखाइए आप, इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट अपना दिखाइए,
इसको देखिए, ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली हिलता है, ना तो इसमें मशीन लगी हुई है, ना तो इसमें आ, सिर्फ हवा के थ्रू और आ, इस आ, उस मोशन से, फिजिक मोशन से रिलेटेड हमारे आर्टिजन्स जो गांव से बिलोंग करते हैं, बिना पढ़े लिखे, वो इतने इनोवेटिव हैं कि आ, उनको समझ आता है और वो आज Thirty two rupees only.
कितने का है? अच्छा, और बाकी जो चीजें हैं?
बनाने वाले
आप बताइए, आप इतने इतनी अच्छी अच्छी चीजें बनाते हैं, आपको बाजार मिलता था पहले?
पहले तो बाज़ार मिलता था मगर का, काफ़ी कम मिलता था। अब ओपन मारुति के माध्यम से हम लोगों को एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिला है, तो यहाँ पे और भी बाहर एग्जीबिशन वगैरह ओपन मारुति के द्वारा हम लोग जाते हैं तो वहाँ भी काफ़ी सराहना मिलता है। तो ये बाज़ार होने से पटना में खासकर लोगों के लिए ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है कि हमारे प्रोडक्ट भी दिखेंगे और सेल भी होंगे।
तो आप चाहते हैं कि आपके घर का जो ड्राइंग रूम है देसी कलाकारों की कलाकृति से सजे संवरे, तो आप यहाँ जरूर आइए और हर तरह की चीजें मिलेंगी। बताइए, इतना खूबसूरत हाथी कहाँ मिलेगा आपको? और यहाँ बुद्ध की प्रतिमा भी है, बहुत खूबसूरत है। गणेश की प्रतिमा हम दिखा ही चुके हैं। और देखिए बच्चों के लिए, ये बच्चों के लिए है, देखिए उल्टा नहीं नाचता, बजता नहीं। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ सब कुछ है घर सजाने के लिए। तो आप यहाँ एक बार जरूर आइए और अपने घर की खरीदारी यहाँ करिए और जो हमारे देसी कलाकार हैं उनकी कलाकृति से अपने घर को सजाइए, संवारिए। इससे आपको भी अच्छा लगेगा और हमारा देश भी आगे बढ़ेगा और हमारे देसी कलाकारों को एक बड़ा बाजार मिलेगा, एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा। ये तस्वीर अच्छी लगे तो इस वीडियो को खूब दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।